Hello dear children, good morning. Up till now, अब तक हमने हिंदी में सीखे है पाच व्यांजन, ठीक है? और उन व्यांजन में हमने सीखा है क, ख, ग, ग, और न. कैसीखा है? क, ख, ग, ग, और न. ओके? तो फिर आज हम लोग सीखने जा रहे हैं च. हम लोग सीखने जा रहे हैं च, च से चर्खा, च, च से चर्खा, ओके? तो अभी हम लोग अपनी शब्द ज्यान की बुक लेंगे और ओपन करेंगे. ठीक है? आज यूँआजन आजने पाच आपको निकालना है. ठीक है? चलिए. पहले हम लोग एक बार रिविजन कर लेंगे, फिर आगे का देखते हैं. ओके? चलिए. क, क से काला. क, क से कबूतर. क, क से कलम. ओके? ख, क से किलोना. क, क से कर्बूजा. क, क से कटमल. ग, ग से गमला. ग, ग से गधा. ग, ग से गाजर. उसके बाद आता है, ग, ग से घोडा. ग, ग से गड़ी. ग, ग से गण्टी. और इसे कहते हैं, अण. क्या कहते हैं? अण. टून दपेज. च, आज हम क्या सीखने वाले हैं? च, हम लोग सीखेंगे. च, च, च से चर्खा. च, च से चाबी. च, च से चिन्टी. ओके? तो हम लोग देखेंगे, कि हम लोग को बुक में कैसे लिखना है. ओके बिटा? तो, पेज नमबर 95. माइ स्कूल बुक पेज नमबर 95. आप ओपन कीजिए. यहा से स्लिपिंग लाइन, कर्म लेके उपर जाना है, फिर नीचे आना है. And then this is a slipping line. क्या कहते है? च, क्या कहते है उसे? च, थोड़ी से जो second blue line है, उसके थोड़ा उपर लेना है, फिर curve लेके उपर जाना है, फिर standing line और फिर slipping line. Okay? फिर से एक बार, curve लेके फिर नीचे आईए और यह slipping line. Okay? This is the way you have to write your letter च, ऐसे च लिखना है. Okay? मैं फिर से आपको एक बार दिखाती हूँ, आपको बुलना है, च से चरखा. बोलिए मेरे पीज़े, च से चरखा. जब भी आप लिखो, आपको बोल बोल के लिखना है, ताकि आपको आजाए. Okay? वहाँ पर dot भी दिया है. So, suppose this is your dot. Okay? उस dot से शुरू कीजिए, curve लीजिए, उपर जाईए, फिर नीचे आईए. चो, चो से चरखा. फिर से. चो, चो से चरखा. फिर से. चो, चो से चरखा. ठीक है? ऐसा आपका चो है, और ये आपको रखना है दिमाग में. Okay? चो से चरखा. ठीक है पिटा? अभी मैं आपको होमवर्क लिखके देती हूँ. Okay? Here. I'll write down the homework over here. Okay? ये है आपका HW. पेज नंबर 95 to 96. पेज नंबर 95 to 96. Okay? This is your homework for today. Bye-bye. See you.